हाय एवरीवन, मैं हूं लक्ष्मी। मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप मोटापे से परेशान हैं? आपने सभी चीज़ें ट्राई कर लिया लेकिन मोटापा बढ़ता ही जा रहा है। पेट के आसपास की चर्बी बढ़ रही है, कमर के आसपास की चर्बी बढ़ रही है। और दोस्तों, क्या आपका डिलीवरी के बाद भी उतना ही वजन है, यानी कि जितना डिलीवरी के पहले था उतना ही अभी भी है? तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ मैजिकल ड्रिंक जो बिल्कुल सेफ है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। फिर भी दोस्तों ये आपके वजन को इतना तेज़ी से कम करेगा कि आपको विश्वास नहीं होगा और सिर्फ तीन दिन में ही आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। मैंने इसी ड्रिंक को पी करके अपना वजन कम किया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और वजन को कम करने में बहुत ही ज़्यादा असरदार है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी तरीके से जानकारी हो सके। मैंने इसमें बताया है कि आप किस तरह से इसका यूज कर सकते हैं, कब पीना है और कितने मात्रा में पीना है। ये तरीका आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपको इसका हंड्रेड परसेंट लाभ मिल सकेगा। इस ड्रिंक को पीने के बाद आपको वॉक करना है कि नहीं, एक्सरसाइज करनी है कि नहीं, ये मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि इस ड्रिंक को हमें किस तरह से बनाना है। तो सबसे पहले आपको ड्रिंक बनाने के लिए कोई भी पतीला या कोई भी बर्तन ले लेना है और इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। तो देख सकते हैं मैंने इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है और पानी आपको नॉर्मल ही लेना है, फिल्टर पानी लेना है। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मैंने लिया है अजवाइन। अजवाइन की तासीर बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है। तो अभी गर्मी का मौसम है दोस्तों, तो हमें बहुत ज़्यादा अजवाइन का यूज नहीं करना है। आधी चम्मच के करीब हम अजवाइन लेंगे। अगर ठंडी का मौसम है फिर तो आप एक चम्मच भी अजवाइन लेंगे तो फिर कोई भी दिक्कत नहीं है। और इस तरह से हम इसे क्रश करके डालेंगे। अजवाइन मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और ये सिर्फ वजन को ही कम नहीं करता है दोस्तों, ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है, जिससे कि हमारा पेट साफ रहता है। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, आपको क्रश करके ही डालना है और इस तरह से करने के बाद आप देखेंगे इसमें पाउडर सा निकलना शुरू हो जाता है। इस तरह से अगर आप क्रश करके नहीं डालना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी कि किस तरह से आप इसका यूज करेंगे जिससे इसका पोषक तत्व पानी में आ सके। तो देखिए बिल्कुल पाउडर से निकल गया है दोस्तों। तो अब हम इसे पानी में डाल देंगे। अब इसे बैलेंस करने के लिए हमें लेना है सौंफ। तो दोस्तों, अजवाइन की तासीर जो है गर्म होती है, लेकिन सौंफ की तासीर ठंडी होती है और सौंफ भी मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है और ये हमारे पेट के आसपास की चर्बी, कमर के आसपास की चर्बी को बहुत ही तेज़ी से घटाती है। और सौंफ को भी इस तरह से क्रश करके डालिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है। जब अजवाइन और सौंफ को आप इस तरह से क्रश करते हैं तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो देखिए यहाँ पर अब सौंफ को मैंने डाल दिया है और अब लेंगे छोटी इलायची। दोस्तों, इससे इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और अजवाइन को बैलेंस करने के लिए इसमें हम सौंफ इलायची को डालेंगे, क्योंकि इलायची की जो तासीर है वो भी ठंडी होती है।
अगर आपकी बॉडी गर्म रहती है तो आप इसमें इलायची ज़रूर डालें। अगर आपकी बॉडी ठंडी रहती है तो फिर आप इलायची को स्किप कर सकते हैं। और इस तरह से दोस्तों आपको अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ किस तरह से अजवाइन और सौंफ को बिना क्रश किए हैं उसके सारे गुडनेस पानी में आ जाएंगे। तो आपको करना क्या है, रात में एक आपको एक बर्तन लेना है, उसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और उसमें आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे और इसको इस तरह से ढक करके पूरी रात आपको छोड़ देना है। और जब आप सुबह देखेंगे दोस्तों जिसके जो भी गुडनेस है वो पानी में आ चुका होगा। और सौंफ में फाइबर होता है जो हमारे शरीर की चर्बी को बहुत ही तेज़ी से कम करता है। तो दोस्तों अब लेना है आपको दालचीनी यानी कि सिलेमन, और आप सिलेमन की जगह पर अदरक भी ले सकते हैं। अदरक हमारे शरीर से चर्बी को बहुत ही तेज़ी से बर्न करता है। तो दोस्तों अदरक की जो तासीर है बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है, तो आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा अदरक का यूज नहीं करेंगे। एक छोटा सा टुकड़ा ही आपको ग्रेट करके पानी में डाल देना है। तो दोस्तों बहुत लोगों को पाइल्स की प्रॉब्लम होती है, तो यहाँ पर मैं अदरक को स्किप कर रही हूँ। अगर आपको पाइल्स की प्रॉब्लम नहीं है तो आप यहाँ पे अदरक डाल सकते हैं। और देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने दालचीनी लिया है, तो दालचीनी को भी अभी नहीं डालना है, वो कब डालेंगे वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगी। तो सभी चीज़ों को पहले ठंडे पानी में ही आपको डाल करके अच्छे से मिक्स करना है। ऐसा नहीं है कि पानी गर्म हो रहा है एक एक चीज़ करके डाल देंगे, ऐसा गलती आपको नहीं करनी है। एक ही साथ आपको सभी चीज़ें ठंडे पानी में ही डाल करके उसके बाद आपको पानी को बॉईल करना है। लेकिन जब आप देखें कि पानी हल्का गर्म हो रहा है तब आप इसमें डाल देंगे दालचीनी। तो दालचीनी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, दो छोटा सा टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों डिलीवरी के बाद अगर आपका वज़न कम नहीं हो रहा है तो आप दालचीनी का यूज ज़रूर करें, ये शरीर की चर्बी को बहुत ही तेज़ी से बर्न करती है। तो दोस्तों अगर आप रात में ही इसको भिगो करके छोड़ देते हैं तो आपको सिर्फ तीन मिनट के लिए ही इसको बॉईल करना है। अगर आप इसको रात में भिगो करके नहीं छोड़ते हैं तो आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए बॉईल करें, तब तक जब तक कि इसकी क्वांटिटी आधे से भी कम नहीं हो जाती है। तो इसको ढक देंगे, उसके बाद हम पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच से सात मिनट बाद आप देख सकते हैं पानी की क्वांटिटी कम हो गई है और पानी का कलर बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। जो भी इसके गुडनेस है वो पानी में आ चुका है। तो दोस्तों आपको इस पानी को कब पीना है, कितनी बार पीना है और किस तरह से पीना है ये मैंने आगे वीडियो में बताया है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो इस ड्रिंक को अब ठंडा कर लेना है, तो बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है दोस्तों। आप देख सकते हैं मैं आसानी से पकड़ पा रही हूँ, हल्का गुनगुना आपको रखना है और इसे अब आपको छान लेना है। तो ये आपका ड्रिंक बन करके तैयार हो चुका है। लेकिन और भी ज़्यादा इसे पावरफुल बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू। तो आधा नींबू का इसमें पूरा ही जूस डाल देंगे।
नींबू में सिट्रिक एसिड होता है दोस्तों, जो हमारे शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालता है और ये बहुत ही तेज़ी से वजन को कम करता है। एक चम्मच इसमें डालना है शहद। तो दोस्तों मैं आपको दिखा नहीं सकी, तो एक चम्मच शहद डाल करके ही आपको पीनी है। शहद डालकर पीने से क्या होगा कि आपको दिन भर मीठा खाने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा और बहुत ही आसानी से, बहुत ही तेज़ी से आप वज़न को कम कर सकते हैं। और इसे आपको स्टोर बिल्कुल भी नहीं करना है, आप तुरंत बना करके तुरंत ही पिएं। बहुत लोग क्या करते हैं, बहुत सारा बना लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके पीते रहते हैं, तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। आप थोड़ा सा ही बनाएं, उसे उसी समय पी करके ख़त्म कर दें। तो अब आपको इसे कितनी मात्रा में कब लेनी है, तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। इस ड्रिंक को दोस्तों आपको सुबह खाली पेट पीनी है। सुबह सुबह आप इसे बना लें, उसके बाद आप खाली पेट ही इसका सेवन करें। तो दोस्तों जिस तरह से आप चाय पीते हैं सिप सिप करके, बिल्कुल उसी तरीके से धीरे धीरे ही आपको पीनी है। अगर आप इसका बेहतर रिजल्ट चाहते हैं तो रात में भी आप इस ड्रिंक को पिएं। रात में कब पीना है तो जब आप खाना खा लेते हैं उसके एक घंटे के बाद ही आपको इस ड्रिंक को पीना है। इसे आपको डेली पीना है, एक दिन भी आपको स्किप नहीं करना है। आप इसके रिजल्ट को देख करके दोस्तों हैरान हो जाएंगे, आपको विश्वास नहीं होगा कि ये मैजिकल ड्रिंक इतना ज़्यादा इफेक्टिव है। दोस्तों आपने सभी चीज़ें ट्राई कर लिया तो एक बार इस ड्रिंक को आप पी करके देखिए, यकीन मानिए आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और नाश्ते में अगर आप स्प्राउट खाते हैं तो इससे आपको दिन भर एनर्जी मिलेगी, भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलेगा और weight loss करने में भी बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा। और इसके साथ ही दोस्तों आपको मॉर्निंग वॉक करनी है और आपको जो एक्सरसाइज पसंद हो आप वो कर सकते हैं और खूब सारा आपको पानी पीना है। तो दोस्तों आप मेरी वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।